तो स्वागत है दोस्तों एक नए वीडियो में, और इस वीडियो में हम लोग दोस्तों भारत की नदी बांध परियोजनाओं के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो जो भी प्रमुख हैं दोस्तों उसको इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करिएगा तथा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला है कि सबसे ऊंचा भारत का जो बांध कौन सा है, टिहरी बांध है। टिहरी बांध जो है भागीरथी नदी पर बना हुआ है, वो भी उत्तराखंड राज्य में, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है, टिहरी बांध है, ठीक है, जो उत्तराखंड राज्य में है। और नदी की बात किया जाए तो भागीरथी नदी पर बना हुआ है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों कुछ इस, इसकी विशेषताएं एक और है कि जो टिहरी बांध है जो दोस्तों ये भागीरथी नदी और भिलांगना नदी के संगम पर बना हुआ है, ठीक है। यानी इधर से भागीरथी नदी आई है और इधर से एक भिलांगना नदी, तो ये जो दोनों नदियाँ जहाँ पे मिलती हैं उनको संगम के नाम से जाना जाता है। तो वहीं पे ये बांध बना हुआ है, ठीक है, टिहरी बांध, जो भारत का सबसे ऊंचा बांध है और वो भी भागीरथी नदी पर बना हुआ है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं। तो दोस्तों ये है जो, इसको आप देखिए, भारत का सबसे लंबा बांध है, ठीक है, हीराकुंड बांध है, ठीक है। और ये महानदी पर बना हुआ है, वो भी उड़ीसा राज्य में। तो ये तीनों बातें आप याद रखिएगा कि भारत का सबसे लंबा बांध, अभी हम लोग देखें जो पहला, वो सबसे बड़ा बांध था, लेकिन ये सबसे लंबा बांध है, ठीक है, हीराकुंड बांध है जो उड़ीसा राज्य में है और महानदी पर बना हुआ है और उड़ीसा राज्य में है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद अगला है कि भारत का सबसे बड़ा और दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बांध कौन सा है, तो वो है दोस्तों सरदार सरोवर बांध, ठीक है, जो गुजरात राज्य में है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा दोस्तों कि भारत का सबसे बड़ा और दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बांध जो है सरदार सरोवर बांध है, वो भी गुजरात राज्य में है, ठीक है। तो दोस्तों ये आप ध्यान रखिएगा कि देखिए इधर हम मैप में इधर भी देख सकते हैं आप, उसके बाद इधर इधर पूरे भारत के मैप में देख सकते हैं दोस्तों, इधर एक एक स्टेट करके, ठीक है, ताकि आपके समझ में आए। उसके बाद अगला है दोस्तों फरक्का बांध, ठीक है। फरक्का बांध जो है दोस्तों ये हुगली नदी पर बना हुआ है, ठीक है। और हुगली नदी कहाँ पे है दोस्तों, पश्चिम बंगाल में, ठीक है। तो आप जान सकते हैं कि फरक्का बांध पूछे कि फरक्का बांध कौन से नदी पे बना हुआ, तो हुगली नदी पर, ठीक है। और कौन सा राज्य, तो है पश्चिम बंगाल, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों।
अगला है भाखड़ा बांध, ठीक है। भाखड़ा बांध की बात किया जाए दोस्तों तो ये सतलज नदी पर बना हुआ है। और राज्य की बात किया जाए दोस्तों तो ये है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा कि भाखड़ा जो है बांध ये सतलज नदी पर और वो भी हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। अगला है रिहंद बांध की बात किया जाए दोस्तों तो रिहंद बांध और माता टीला बांध ये दोनों उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। और रिहंद बांध जो है ये रिहंद नदी पर है और माता टीला जो है ये बेतवा नदी पे है, ठीक है। और इनको आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे ये हैं। ये जो है दोस्तों ये रिहंद है, ठीक है। रिहंद बांध यहाँ पे है और रिहंद नदी पे बना हुआ है। और माता टीला देखिए आप यहाँ पे है, ठीक है। तो ये दोनों बांध जो है उत्तर प्रदेश में है। ये जो है माता टीला बांध दोस्तों ये बेतवा नदी पे है और रिहंद बांध रिहंद नदी पे है, ठीक है। तो ये दोनों बांध उत्तर प्रदेश के हैं। बाकी अगला देखिए तुंगभद्रा बांध जो है दोस्तों ये तुंगभद्रा नदी पे है, ठीक है। और ये कर्नाटक राज्य में है। तो आप ध्यान रखिएगा कि तुंगभद्रा बांध जो है तुंगभद्रा नदी पर, वो भी कर्नाटक राज्य में है, ठीक है। उसके बाद अगला है नागा अर्जुन बांध, ठीक है। तो नागा अर्जुन बांध जो है दोस्तों ये कृष्णा नदी पे है और भी राज्य की बात किया जाए तो तेलंगाना है, ठीक है। तो अगर नागार्जुन बांध के बारे में पूछा जाए कि नागार्जुन बांध कौन से नदी पे है तो कृष्णा नदी पे, वो भी आप देख सकते हैं तेलंगाना में है, ठीक है। अगली बांध की बात किया जाए तो अगली बांध जो है दोस्तों ये है इडुक्की बांध, ठीक है, पेरियार नदी पे, वो भी कहाँ, केरल में, ठीक है। तो अगर पूछे इडुक्की बांध कौन से नदी पे है तो पेरियार नदी पे है, और राज्य पूछे कि कौन से राज्य में है तो केरल राज्य, ठीक है। तो दोस्तों यही कुछ प्रमुख बांध थे जिनको हम इस वीडियो में कवर किए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करिए तथा चैनल को सब्सक्राइब करिए। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि पूरे जो इम्पोर्टेंट बांध हैं इस वीडियो में कवर नहीं हुए हैं तो आप कमेंट करिएगा, हम एक इसकी बड़ी वीडियो बनाएंगे, क्योंकि बांध दोस्तों बहुत हैं, ठीक है। अगर उसकी पूरी बांध की वीडियो बनाया जाए तो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए इसमें हमने कुछ जो इम्पोर्टेंट हैं एग्जाम्स में पूछे जाते हैं उन्हीं को हम इस वीडियो में कवर किए हैं, ठीक है। तो अगर लगता है कि आपको इतना पर्याप्त नहीं है तो कमेंट करके बताइए, बहुत लंबी वीडियो बना देते हैं पूरे बांध की, ठीक है।